ग्यान दे ट्रेजर में आपका स्वागत है और हम आपको बताएंगे कि घर में कच्छुआ रखने के क्या लाव होता है वास्तू या फिर चाइनीज बास्तू या फिर फिर फिंग स्वी इन सांस्तर के सिदानतों को अपना कर वैति जीवां में सुख सम्रिदी और पुशिया पासकता है ज़ता चूटे चूटे उपाय अपना कर अपने एक्छाओं की पूर्ती भी कर सकता है अब मैं आपको कच्छुआ घर में रखने के बारें बदाता हूं फैंक्स्वी के हिसाब से कच्छुआ शांत और मंद गती से चलने वाला दिर्ध जिवी प्रानी है कच्छ के प्रतीक को घर में रखने से आर्थिक उनत्ती होती है तादा घर में सकरात्मक उजा का संचार होता है जिससे में घर में रहने वाले सभी सधस्यों की सहीत अच्छी रहती है वास्तु तादा फैंक्सुई में धातु या अस्फिटिक प्रिमित फैंक्सुई कच्छुआ में रखते हैं कच्छुवा एक प्रभावसाली यंद्रें जिसे वासुदोस का निवारन होता है और खुशाली आती है सनातन धर्म में कच्छुवे को कुर्म अवदार अथात कच्छप अवदार केकर संबोधित किया गया है धर्मा नुसार भगवान विश्नु के दसावतार में कुर्म अथा कच्छुवा भगवान विश्नु का दूसरा अवदार है पद्म पुरान के अनुसार कच्छप के अवतरण में भगवान विश्णु ने छीर सागर के समुद्र मंतन के समय मंदर मंदरांचल परवत को अपने कवच पर ठामा था सास्त्रों में कच्छप अवतार की पीट का घेरा एक लाग हुजन वर्मित किया गया है इस प्रकार वासुकिनाथ स्री भगवान विश्णु के कच्छप अवतार में मंदर मंदरांचल परवत तता स्री वासुकी अथार्थ सेसना की सहायता से देवों और असुरों मंदर मंधन करके चौदा रतन की प्राप्ति की इसलिए उसकी पूजा अर्चना भी किया जाती है उसे शुब बाना जाता है कि अभी कच्छप के रखने के सिद्धान्त को आपको बता देता हूं कच्छप का प्रतिक एक प्रभौसाली यंद्र है जिससे वास्तु दोस्का निवालन होता है तता जीवन में खुशाली आती है वास्तु ता फेंग्सुई में इसको अस्थापित करने एक कुछ सिद्धान्त बताये गए हैं इससे अपनाकर आप वास्तु की इस अमुल धरोहर से लावानवित हो सकता है कच्छो को घर में रखने से काम्यावी के साथ साथ धन दौलत का भी समावेश होता है इसे अपनी ऑफिस या घर की उप्तर दिशा में रखे कच्छो के प्रतीक को कभी बेड्रूम में न रखे कच्छो का स्थापना है तू सर्वोत्ता मसान ब्राइंग रूम में है अभी स्थापना है दो कच्छो का प्रतीक एक साथ नहीं को को वाला करें इसलिए काच्छोओ का चीतरं आपको उत्तर दिशा कि तरफ लगाना है ⟨ यह आपके स्वास्त पर अनुकूल प्रभाव डालेगा यदि आप स्वास्थ कच्छो आपने हर में रखते हैं तो आपकी आयू लंबी होती है साथ ए घर में किसी भी तरह के धन की कमी नी रहती है और घर परिवार में सुरच्छित रहता है यदि आप बैवसा ही है तो अपनी दुकान के मुख गेट पर कच्छुए का चितर लगई है कच्छुआ घर में ढेर सारा भागे लाता है घर के में गेट प होता है कच्छुए को नौठ में रखने से आपका प्रभा समाज में बढ़ता है यदि घर में लोगों की सहित खराब रहती हो और इसे कारण समझ नहीं आ रहा हो ऐसे हम कच्छुए को घर के दक्षिन पूर्व दिशा में लगई है इस उपाई से घर में आपको लाब मिले तो यह मैंने कच्छुए के बारे में आपको संपूर्ण जानकारी दे दी तो धन्यवाद आप हमारी चैनल पर सब्सक्राइब करें और अपने कमेंड पीशिए खन्यवाद